नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं क्लास नाइन्थ SST सामाजिक विज्ञान की वर्कशीट नंबर सेवेंटी थर्ड यानी कि कार्यपत्रक संख्या तिहत्तर को। यह आपकी 25 जनवरी 2022 की वर्कशीट रहेगी और आज की इस वर्कशीट में हम पॉलिटिकल साइंस, राजनीति विज्ञान जिसको आप सिविक्स भी बोलते हो, उसके चैप्टर चुनावी राजनीति को पढ़ना जारी रखेंगे। ये इस चैप्टर का सेकंड पार्ट रहेगा। पहला जो पिछला पार्ट था उसमें हमने समझा था कि चुनाव क्या होते हैं, चुनाव क्यों ज़रूरी होते हैं, कौन से चुनाव है जिनको हम लोकतांत्रिक चुनाव कह सकते हैं। आज की इस वर्कशीट में हम बात करेंगे कि चुनाव में जो राजनीतिक प्रतिद्वंदता होती है, इलेक्ट्रल कंपटीशन होता है, वो इलेक्ट्रल कंपटीशन होता है क्या, उसको हमें समझना है और वो क्यों होता है, क्या वो अच्छा होता है या फिर वो बुरा होता है, सही होता है या फिर वो गलत होता है, उसके क्या लाभ होते हैं, उसके क्या लॉस होते हैं, ये सब कुछ हम यहाँ पर पढ़ेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। ये जो आपका पूरा चैप्टर है चुनावी राजनीति, काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने वाला है क्योंकि इसमें चुनाव से रिलेटेड जो कुछ भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है, जो कुछ भी हमारे आसपास होता है, वो सब कुछ हम पढ़ने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की इस वर्कशीट की और बात करते हैं कि क्या राजनीतिक प्रतिद्वंदता है वो अच्छी चीज़ है, कि राजनीतिक प्रतिद्वंदता क्या होती है। आपने देखा होगा कि जब इलेक्शन आते हैं तो उस वक्त माहौल बदल सा जाता है, अपने आसपास का माहौल बदल जाता है, शहर का माहौल बदल जाता है, घर का माहौल भी बदल जाता है। घर वाले भी न्यूज़ वगैरह ज़्यादा देखना शुरू कर देते हैं, चर्चाएं होती है। आप अगर बस में ट्रेवल कर रहे हो, अगर आप मेट्रो में ट्रेवल कर रहे हो तो उस प्रकार की चर्चाएं आप सुनते होंगे कि इलेक्शन की बात होती है और खूब चौके छक्के लगाए जाते हैं, एक दूसरे के ऊपर आरोप भी लगाए जाते हैं कि उसने ये किया, उसने वो किया, और हर कोई दावा करता है कि हमारा उम्मीदवार जीतने वाला है, हमारी पॉलिटिकल पार्टी जीतने वाली है, उसने किया ही क्या है जो वो जीतेंगे। ओके, इस प्रकार की बातें होती हैं। और वो जो माहौल होता है, अगर हम बच्चों की बात करें तो ज़्यादातर माहौल फेस्टिवल जैसा होता है, मतलब अच्छी अच्छी जैसी चीज़ें होती हैं, सब कुछ बदला बदला सा लगता होता है, हर कोई आता जाता मतलब नमस्कार करने लगता है, हाल चाल पूछने लगता है, क्यों? वोट चाहिए होते हैं और कोई ना कोई किसी न किसी पॉलिटिकल पार्टी से जुड़ा होता है। तो यही जो आपसी कंपटीशन होता है इलेक्शन के टाइम में, इसे हम राजनीतिक प्रतिद्वंदिता बोलते हैं। ओके, तो नियमित चुनावी मुकाबला राजनीतिक दलों और नेताओं को प्रोत्साहन प्रदान करता है कि आमतौर पे ये चुनाव होते हैं, नियमित होते हैं ना, अपने यहाँ पे कितने टाइम के बाद होते हैं, फाइव इयर्स के बाद होते हैं। तो इससे जो पॉलिटिकल पार्टीज होती है, जो लीडर्स होते हैं, उनको मोटिवेशन मिलता है, मिलता है ना। जैसे वर्ल्ड कप होते हैं, क्रिकेट के वर्ल्ड कप होते हैं, एक हार गए तो क्या हुआ, हम पिछला वर्ल्ड कप हार गए थे, हार गए ना, टी ट्वेंटी में अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे थे, हार गए तो क्या हुआ, इस बार फिर होने वाला है, उसके लिए हम तैयारी में लगे, जोश बना रहता है। ऐसे जो पॉलिटिशियंस होते हैं, एक इलेक्शन हारते हैं, दो साल तक वो थोड़ा सा पीछे सीट के ऊपर बैठते हैं और उसके बाद फिर दोबारा से शुरू हो जाते हैं। वो वे जानते हैं कि अगर वो कुछ ऐसे मुद्दे उठाते हैं जिन्हें लोग उठाना चाहते हैं तो अगले चुनाव में उनकी लोकप्रियता और जीत की संभावना बढ़ जाएगी। इसलिए वो इनएक्टिव मोड में नहीं रहते, एक्टिव मोड में रहते हैं। ऐसे मुद्दे जनता के सामने लेकर के आते हैं।
प्रिटेंड करने की भी कोशिश करते हैं कि हम आपके लिए कुछ बेटर करेंगे इस गवर्नमेंट से, ऐसा कुछ चलता रहता है। लेकिन अगर वे अपने काम से मतदाताओं को संतुष्ट करने में विफल रहे तो फिर से जीत नहीं पाते। ये भी होता है कि गवर्नमेंट होती है, उसकी सरकार होती है, और सरकार क्यों बनी है? क्योंकि उन, उन्होंने कुछ वादे किए थे और वादे जो लोग थे उनको अच्छे लगे थे कि ये चेंजेस लेकर के आएंगे। लेकिन जो लोग होते हैं अगर गवर्नमेंट के काम से ना खुश हो तो क्या करेंगे, अगले चुनाव में उसको हरा देंगे, उस सरकार को बदल देंगे। हमारे संविधान निर्माताओं ने हमारे भावी नेताओं का चयन करने के तरीके में जो तरीका था कि कैसे चुनेंगे, उसमें स्वतंत्र प्रतिस्पर्धा का विकल्प चुना है। जब संविधान बनाया गया कि हम एक फ्री इलेक्ट्रल कंपटीशन देंगे कि उसमें खुले तौर पे चुनाव होंगे, हर किसी को अपनी बात रखने का, अपने मुद्दे रखने का, हर किसी को छूट होगी। वो चुनाव प्रचार कीजिए, चुनाव प्रचार करेगा, लोगों से बात करेगा और नुक्कड़ सभाएं करेगा, अपने जो भी वादे होंगे, अपनी जो भी नीतियाँ होंगी वो लोगों के सामने रखेंगे और लोगों के ऊपर छोड़ दिया गया कि आपको जिसके वादे, जिसकी नीतियाँ, जिसके प्रोग्राम, जिसके कार्यक्रम अच्छे लगे उसको आप वोट दीजिए, ये आपकी मर्जी होगी। उन्होंने ऐसा क्यों किया था? ऐसा इसलिए किया था कि यह व्यवस्था लंबे समय बेहतर काम करती है। बेहतर काम कैसे करती है कि इसमें जो पॉलिटिकल पार्टीज़ होती है, पॉलिटिकल पार्टीज़ या जो लीडर्स होते हैं उनको भी पता है काम करेंगे, कुछ बेटर करेंगे तो हमें आगे मौके मिलेंगे, अदरवाइज़ क्या होगा, टीम से बाहर प्लेइंग इलेवन में भी शामिल नहीं होंगे हम। तो लेकिन जो अन्य पेशेवर की तरह दुनिया भर के जो राजनेता होते हैं वो अपने राजनीतिक करियर को आगे बढ़ाने की इच्छा से प्रेरित होते हैं। जैसे कि बाकी पेशेवर की तरह ये भी होते हैं, ये भी चाहते हैं कि हमारा करियर लंबा खींचे, ओके, और वे लोगों की सेवा भी करना चाहते हैं, लेकिन वे नहीं जानते कि ऐसा करने के लिए क्या आवश्यक है या जनता वास्तव में क्या चाहती है। तो जानते नहीं, अब तो जानते भी हैं कि हमें ये करना पड़ेगा, कुछ ऐसे काम करने पड़ेंगे ताकि जनता उन्हें फिर से चुने। तो इसलिए हमने क्या दे दिया, खुला एक स्कोप दे दिया कि आइए ग्राउंड में अपनी पॉलिसीज़ को लेकर के आइए और चुने जाते हो तो अच्छी आप नीतियाँ लेकर के आइए, कुछ अच्छे काम कीजिए, दोबारा सिलेक्ट करेंगे, पसंद आए तो हम आपको बदल देंगे, रिप्लेस कर देंगे, ओके। अब जो राजनीतिक ये कंपटीशन होता है चुनाव के टाइम में कि अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज होती है, ये मारा वो मारा, उसने कहा ये, उस इसने कहा, बड़े अलग लेवल की पॉलिटिक्स होती है। आप देखते होंगे टीवी में डिबेट चलती है, एक दूसरे के ऊपर आरोप लगाए जाते हैं, एक दूसरे को नीचे दिखाने की कोशिश की जाती है, बहुत कुछ चलता है। तो ये जो चुनावी प्रतिद्वंदता है तो इसके लाभ है या नुकसान है? जैसे अगर नुकसान की बात करें तो कई सारे नुकसान तो सीधे तौर पे दिखते हैं। एक तो ये कि इससे इलाके में फूट और गुटबाजी की भावना पैदा हो जाती है। इलेक्शन के टाइम में क्या होता है, एक ही कॉलोनी में, गांव में भी ज़्यादा होता है, गांव में ज़्यादा होता है शहर की तुलना में, वहाँ पे ये ग्रुप बन जाते हैं।
अच्छा ये उस पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करा है, ये उस पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करा है, ये तीसरी पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करा है, वो अपने ग्रुप बन जाते हैं। आपसी भाईचारा वो ख़त्म हो जाता है, कई बार आपस में लड़ाई झगड़े की भी नौबत आ जाती है। तो एक नुकसान तो ये होता है कि जो आपसी एकता है उसमें फूट पड़ जाती है। दूसरा ये कि देश और समाज की सेवा की चाह रखने वाले कई अच्छे लोग हैं, वो पॉलिटिक्स में नहीं आते। उन्हें लगता है कि ये तो गंदी पॉलिटिक्स है, मतलब एक दूसरे के ऊपर कुछ ऐसे आरोप लगाना, जीतने के लिए कुछ भी करना, शाम दंड भेद कुछ भी अपनाना, ओके, तो करप्शन भी करना, तो वो चीज़ें देख करके जो अच्छे लोग होते हैं वो पॉलिटिक्स से पीछे हटने लगते हैं। और सबसे बड़ी जो गड़बड़ है वो यही होती है कि जब इलेक्ट्रल कंपटीशन होता है कि चुनाव जीतना है, सीधी उंगली से नहीं तो टेढ़ी उंगली से जीतने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर अच्छे लोग हैं वो फिर पीछे हटने लगते हैं। इसके साथ साथ जो पार्टी पॉलिटिक्स है, जहाँ विभिन्न राजनीतिक दल और नेता अक्सर एक दूसरे पर आरोप लगाते हैं, वे चुनाव जीतने के लिए अलग-अलग हथकंडे भी अपनाते हैं। नैतिकता गायब हो जाती है, जिस मॉरल वैल्यूज़ की बात करते हैं वो गायब हो जाती है। तो ये भी एक कमी है इलेक्ट्रल पॉलिटिक्स की। इसके साथ साथ दीर्घकालीन जो राजनीति है उसको पनपने नहीं देती। ये जो है सही तरीके से लॉन्ग टर्म की अगर पॉलिटिक्स करे कोई ईमानदार सा व्यक्ति तो उसके लिए समस्या खड़ी हो जाती है, क्योंकि जो दूसरे लोग होते हैं वो गलत हथकंडे अपनाते हैं, गलत तरीके अपनाते हैं। तो ये भी इसकी एक कमी है। तो ये हमने बात की कि किस तरीके से जो राजनीतिक प्रतिद्वंदता है वो हमारे लिए ये समाज के लिए नुकसानदायक होती है। यहाँ पे देखिए कि एक यहाँ दिया गया कार्टून दिया गया, ये जो कैरिकेचर है आपकी बुक में एनसीईआरटी की बुक से लिया गया कि किस तरीके से वादे किए जाते हैं पॉलिटिशियन के द्वारा जब इलेक्शन होते हैं, और एक जो हमारी पूछ होती है उस वक्त जो पूछा जाता है, जो वोटर होता है उसको पूछा जाता है, उसी वक्त पूछा जाता है जब वोट डलने होते हैं, वही जो छः महीने होते हैं उसी में हम वीआईपी कोटे में आ जाते हैं क्योंकि हमारे पास वोट होते हैं और इस वोट के साथ हम चोट कर सकते हैं, हम सही चुन सकते हैं। सही क्यों? क्योंकि हमें समाज के लिए चुनना है, हमें अपने देश के लिए चुनना होता है, रिश्तेदार थोड़ी देखना होता है कि हम अपने ही चुने, अपने मोहल्ले का ना हो, अपने आ, कई बार देखा जाता है कि हम जाति के आधार पर वोट देते हैं, ज़रूरी नहीं होता, अच्छा होना चाहिए, सच्चा होना चाहिए, उसको हम वोट दें, तो इससे देश और समाज के लिए बेहतरी होती है। उसके बाद यहाँ पे बात की जाएगी, आगे हम बात करेंगे कि जो इलेक्ट्रल पॉलिटिक्स है उसकी हमने कमियों की बात की, तो फिर भी इसको कंटिन्यू क्यों किया गया है, यानी कि इससे कुछ फ़ायदे भी होंगे, क्यों किया गया ऐसा? तो इसका यथार्थवादी तरीका यह है कि एक ऐसी प्रणाली स्थापित की जाए जहां पर राजनीतिक नेताओं को जनता की सेवा करने के लिए पुरस्कृत किया जाए और ऐसा न करने पर उन्हें दंडित किया जाए। एक तरीका ये हो सकता है ना कि जो अच्छा काम करे उसे हम अवार्ड दें और जो बुरा काम करे उसे क्या करें, पनिश करें। ओके, हो सकता है ऐसा है। कैसे कि ये जो पुरस्कार और दंड है ये लोग तय करते हैं।
बाजार की तरह काम करता है ये कि जैसे कोई दुकानदार है, अगर अपने फ़ायदे में दिलचस्पी लेगा तो उसको फ़ायदा कब होगा, प्रॉफिट, जब वो लोगों को अच्छी फैसिलिटीज़ देगा, तभी तो हम कस्टमर जाएंगे ना बार बार, फैसिलिटीज़ देनी पड़ेगी उसे। आप अगर किसी चाट भंडार वाले के पास जा रहे हो तो आप किसके पास जाओगे, जो आपको अच्छी क्वालिटी दे रहा है। आप अगर कहीं पे बर्गर खाने जा रहे हो, पिज़्ज़ा खाने जा रहे हो, तो कहाँ जाओगे, जहाँ पे क्वालिटी मिलेगी। तो ऐसा ही यहाँ पे पॉलिटिक्स में होता है कि पॉलिटिक्स में क्या है कि जो पॉलिटिशियन है, जो लीडर है, जो पॉलिटिकल पार्टी है, वो अच्छे काम करेंगे लोगों के, तभी उनको अवार्ड मिल पाएगा। ओके, अवार्ड मतलब उनको वोट मिलेंगे, अवार्ड पुरस्कार मतलब कि उनको दोबारा से चुन लेंगे, और जो अच्छे काम नहीं करेंगे उनको पनिशमेंट मिलेगी, दंड मिलेगा। कैसे? कि उनको हम वोट नहीं डालेंगे। आपके पेरेंट्स क्या करते हैं? पेरेंट्स ऐसे ही करते हैं, अच्छा काम करते हैं उसको अवार्ड देते हैं, वोट डालाते हैं, और जो अच्छा काम नहीं करते उसकी छुट्टी कर देते हैं। ओके, तो ये सब कुछ क्या करता है कि ये राजनीतिक दल जो है, नेता जो है, उनको जनता की सेवा करने के लिए मजबूर कर देते हैं, क्योंकि उन्हें वोट चाहिए, उन्हें दोबारा अगर सत्ता में आना है, सरकार बनानी है, तो उनको जनता के लिए कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। ये पॉलिटिकल कंपटीशन होता है, ज़रूरी होता है, क्योंकि तभी तो ये कंपटीशन रहेगा, तभी तो कुछ बेटर हो पाएगा, देश के लिए बेटर हो पाएगा। और कौन अच्छा है, कौन सच्चा है, ये कौन तय करेगा? ये हम तय करेंगे, वोटर तय करेंगे, मतदाता तय करेंगे। तो ये था हमारा कंटेंट आज की इस वर्कशीट का। अब इसी पर बेस्ड है कुछ आसान से प्रश्न जिनको हमें हल करना है, तो चलिए देखते हैं इन प्रश्नों को। पहला जो हमारा क्वेश्चन दिया गया कि आपके अनुसार, मतलब हमारे अनुसार हमें बताना है कि किसी देश में किस प्रकार की चुनावी प्रतिस्पर्धा होनी चाहिए, किस प्रकार का चुनावी कंपटीशन होना चाहिए, ये हमें बताना है। तो किसी भी देश में नीतियों और विचारधारा की एक स्वस्थ राजनीतिक प्रतिस्पर्धा होनी चाहिए, जिसे बोलते हैं ना हेल्दी कंपटीशन कीजिए क्लास में, ओके, तो वो हेल्दी कंपटीशन होना चाहिए, स्वस्थ प्रतिस्पर्धा होनी चाहिए, उसमें एक दूसरे के ऊपर कीचड़ ना उछाला जाए, नीतियों को लेकर के, मुद्दों को लेकर के वो कंपटीशन होना चाहिए। उसके बाद जो हमारा सेकंड क्वेश्चन रहेगा, दूसरा हमारा प्रश्न है कि यदि किसी देश में चुनावी प्रतिस्पर्धा नहीं है तो क्या इसे लोकतांत्रिक प्रकार का चुनाव कहा जा सकता है? यदि किसी देश में चुनावी प्रतिस्पर्धा नहीं है तो इसे हम लोकतांत्रिक प्रकार का चुनाव नहीं कह सकते, क्योंकि लोगों के पास चुनने के लिए विकल्प ही उपलब्ध नहीं होंगे। मान लीजिए कि जैसे चाइना में होता है, एक ही पॉलिटिकल पार्टी है, वही चुनाव जीतती है, वही चुनाव हारती है, उसी की सरकार बनती है। अब क्या वहाँ पे इलेक्ट्रल कंपटीशन है? नहीं है, लोगों के पास विकल्प ही नहीं है ना। गंगाधर ही शक्तिमान है, दो अगर कैंडिडेट खड़े तो वो एक ही पॉलिटिकल पार्टी के, सरकार तो उसी की ही बननी है, नीतियाँ उनकी एक जैसी है, तो वहाँ विकल्प उपलब्ध नहीं होते। अपने देश में भी अगर ऐसा हो जाए तो क्या होगा? मतलब फिर डेमोक्रेसी का फ़ायदा क्या हुआ? चुनेंगे क्या? चुनना कुछ है नहीं, इलेक्शन करवाने की क्या नीड रहेगी?
ओके, तो जो किसी भी देश में चुनावी प्रतिस्पर्धा अगर नहीं है तो उसको हम लोकतांत्रिक प्रकार का चुनाव नहीं कह सकते, क्योंकि लोगों के पास विकल्प उपलब्ध नहीं होंगे। उसके बाद, अ, थर्ड क्वेश्चन को देखिए, तीसरे प्रश्न को देखिए कि क्या आपके माता-पिता राजनीतिक दलों को पुरस्कार या दंड के रूप में वोट की शक्ति का उपयोग करते हैं? कैसे, हमें बताना है। तो हाँ, सभी के पेरेंट्स करते हैं, ज़्यादातर के पेरेंट्स करते हैं कि हाँ, मेरे माता-पिता राजनीतिक दलों को उनके कार्यों या नीतियों के आधार पर वोट देकर के पुरस्कार देते हैं। अगर वो अच्छे काम करते हैं तो पुरस्कार दिया जाता है, यानी कि वोट डाल दिया जाता है कि चलो ठीक है दोबारा सरकार आ जाएगी। और वोट न दे करके उन्हें दंड भी देते हैं। अगर काम अच्छे ना किया जाए तो क्या करते हैं, हम उसे वोट नहीं देते, उस राजनीतिक दल को या उस उम्मीदवार को। ठीक, उसके बाद फोर्थ हमारा क्वेश्चन रहेगा, चौथा हमारा प्रश्न है। चौथा प्रश्न देखें कि चुनाव के दौरान आपके इलाके में राजनीतिक प्रतिस्पर्धा के माहौल का वर्णन करना कि किस प्रकार का माहौल होता है। तो चुनाव के दौरान हर तरफ त्योहार सा माहौल होता है, फेस्टिवल सा माहौल होता है, हर तरफ चुनाव, उम्मीदवारों, वादों की चर्चा होती है। हर व्यक्ति अपनी पसंदीदा जो दल होता है, उम्मीदवार है, उसके जीतने का दावा करता है। चुनाव प्रचार अभियान भी जोरों पर होता है, एक जाता है दूसरा आता है, सब कुछ अलग सा रंगीन सा हमें लगता है। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट। उम्मीद करता हूँ सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो, ये वर्कशीट अच्छी लगी तो इस वीडियो, इस वर्कशीट को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.